तो आज का हमारा जो नेकलेस रहेगा वो ये पर्ल और एंटिक गोल्ड में रहेगा। अभी तक जो भी नेकलेस हमने सीखे थे वो सिल्वर में थे। अब मैं आपको एंटिक गोल्ड में ये बनाना सिखाऊँगी। बहुत ही प्यारा सा पर्ल का नेकलेस रहेगा। ठीक है? तो जैसे कि मैं हमेशा करती हूँ, जो नेकलेस है उसी को खोल के मैं आपको फिर से सिखाती हूँ बनाना। ठीक है? आप चाहें तो इसको डोरी में भी बना सकते हैं, आप चाहें तो चेन में भी बना सकते हैं। मेरे पास अभी गोल्डन डोरी अवेलेबल है और चूँकि हम इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं तो हम इसमें बनाएँगे। और बनाने के लिए वही करना है, सबसे पहले वायर लेना है, ठीक है? वायर लेना है नेकलेस के अकॉर्डिंग और अब इसमें हमको गोल्डन लॉक बीड लेना है। चूँकि ये गोल्डन में है तो गोल्डन लॉक बीड हम लेंगे और जो जो हमारा टेसल है उसके हम सिरे से इसे पास करेंगे, वापस घुमा के हम फिर पास करेंगे, ठीक है? एंड ये देखिए यहाँ पर हम इसको लॉक कर देंगे, ठीक है? यहाँ पर हम इन्हें इसको लॉक कर देना है। इस तरह से ये प्रेस हो जाता है तो ये लॉक हो जाता है। आप देखेंगे कि ये ब्रेक भी हो गया है। इसको थोड़ा सा नज़दीक लेके आएँगे और ये देखिए यहाँ पर पूरा लॉक है। जब भी आप लॉक करें तो इस लूप से जो ये यहाँ पर है इसको बहुत टाइट से पकड़े, अदरवाइज़ ये बाहर भी आ सकता है, लूप बाहर निकल आएगा। इसलिए आप ये जो हिस्सा है इसको बहुत ही अच्छे से पकड़ के फिर आप लॉक करिए। अब अगेन हमें वही काम करना है, एक बीड लेना है और एक चार्म लेना है, ठीक है। एक बीड लेना है और एक चार्म लेना है। इस तरह से जितना आपके पास में है उसमें आप दो पीस बीड्स और दो पीस चार्म छोड़ के, जो कि हम इयररिंग्स में यूज़ करेंगे, बाकी का यूज़ आप नेकलेस में कर सकते हैं। लगभग thirty two to thirty five के बीच में एक गुड लेंथ का, मतलब नेकलाइन जैसा नेकलेस आपका बन जाएगा और आप इसकी जो लेंथ को एडजस्ट कर सकते हैं टेसल से। बहुत इजी है ये नेकलेस बनाना, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। और जो भी यहाँ पर एक्स्ट्रा वायर है हम उसको कट नहीं करेंगे क्योंकि ये इसमें छिप जाएगा, ठीक है। जब हम ये नेकलेस बनाएंगे तो ये बीड्स के बीच में इस तरह से छिप जाएगा। अब हम इस तरह से एक बीड, then फिर एक चार्म, इस तरह से लेके हम पूरा नेकलेस बनाएंगे, ठीक है। और जब हम लास्ट में इसको हम लॉक करेंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है पूरा दिखाने में। तो इसको लॉक करने का तरीका ये है, हमने एक लॉक बीड लेना है, ठीक है, एक लॉक बीड लेना है और ये देखिए यहाँ से हम इसको पास करेंगे,
Product price promotion place product price.
यहाँ से हमने इसको पास किया और बीट से हम इसको पास कर रहे हैं, ठीक है। बीट से पास करते हुए हमने इसको पर्ल से भी निकाल देना है, एक पर्ल से भी हमने इसको निकाल देना है और फिर पूरा हमने इसको अच्छे से आगे वायर को लेके जाना है। लेकिन जब आप वायर आगे लेके जाएं तो ये जो हिस्सा है इसको मजबूती से पकड़ें, अदरवाइज़ ये लूप जो है टेसल का बाहर आ सकता है, ठीक है। टेसल का लूप बाहर आ सकता है। ये देखिए, ये पूरा अच्छे से टाइट हो गया है और यहाँ पर हम इसको लॉक कर देंगे। लॉक बीट जैसे यहाँ पर लॉक किया है उसी तरह से हम ये लॉक कर देंगे और ये बहुत ही सुंदर सा आपका नेकलेस तैयार हो जाएगा, ठीक है। लगभग सभी नेकलेस को बनाने का एक ही तरीका है, सिर्फ प्रैक्टिस से आप इसे और अच्छा कर सकते हैं। और आपका अगर कोई नेकलेस टूटा है या आपको कुछ रीडू करना है, रीस्टाइल करना है, पुराने को नए में कन्वर्ट करना है, तो भी आप इस बेसिक कोर्स की हेल्प से ऐसा कर सकते हैं। अब ये देखिए, इयरिंग्स का हमको क्या करना है। इयरिंग्स बनाने के लिए हमको इस तरह का ये पहले से रोक के रखने हैं, दो चाम और दो बीड्स इस तरह से रोक के रखने हैं। और अभी इसमें इस तरह से एक वायर होगा, ठीक है ना, एक वायर हमको मिला होगा, इसको बोलते हैं बॉल, बॉल पिन बोलते हैं इसको। और इसको हमें बीच से कट करना है, ठीक है। उसमें हमने टिप पिन यूज़ किया था, इसमें हम बॉल पिन यूज़ करेंगे। ये देखिए, ठीक है, ये बॉल पिन हमने यूज़ करना है और यहाँ से हम देखेंगे इसमें से हम इस तरह से पास करेंगे, ठीक है। और अगर आपको लगे कि ये इससे पास नहीं हो रहा है, अंदर से निकल जा रहा है, तो आप यहाँ पर एक छोटा वाइट बीड भी लगा सकते हैं इस तरह से, ठीक है। इस तरह से एक छोटा वाइट बीड लगा सकते हैं, आपके पाउच में होगा। और अभी क्या करना है, यहाँ जो इसका लूप है इससे हम ये निकालेंगे वायर और इसको प्लायर की हेल्प से हमने ट्विस्ट करना है, इस तरह से ट्विस्ट, ठीक है। ट्विस्ट कर देंगे और वन और वन एंड हाफ या टू राउंड हम लेंगे और ये ट्विस्ट करने के बाद में एक्स्ट्रा वायर कट कर देंगे। ये आपका हैंगिंग में आपका बीड हो गया है। और इसके पीछे हमें बैक सपोर्ट के लिए इस तरह के ये मिला है, ठीक है। इसको हम यहाँ पर स्टिक कर देंगे, इसको यहाँ स्टिक कर देंगे किसी भी ग्लू की हेल्प से। मैंने ये वाला ग्लू यूज़ किया है, डेंड्राइट। आप कोई भी ग्लू यूज़ करके कोई या फेविक्विक से भी आप इसे लगा सकते हैं। जो भी मेटल को चिपका सकती है चीज़ उसको आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक हमारा स्टड हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। ये एक स्टड हो जाएगा और ये नेकलेस आपका रेडी हो जाएगा। तो ये था आज का video. Thank you so much for watching. Thank you.